नमस्कार, स्वागत है आप सभी का general Knowledge Study Classes के यूट्यूब चैनल पर। आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे उत्तराखंड प्रतियोगी परीक्षाओं हेतु उत्तराखंड सामान्य ज्ञान के सेट थ्री के अंतर्गत दिए गए ट्वेंटी MCQs को। इससे पहले प्रीवियस वीडियो में हमने सेट एक तथा सेट दो के अंतर्गत बीस बीस MCQs का अध्ययन किया। इसी क्रम में आज की वीडियो में हम सेट थ्री के अंतर्गत दिए गए ट्वेंटी MCQs का अध्ययन करेंगे। तो शुरू करते हैं प्रश्न एक से। प्रश्न एक है, स्कंद पुराण में गढ़वाल क्षेत्र को किस नाम से जाना जाता है? तो स्कंद पुराण में गढ़वाल क्षेत्र को जाना जाता है केदारखंड नाम से, ऑप्शन डी सही उत्तर है। और वैदिक काल में गढ़वाल क्षेत्र को जाना जाता है हेमवंत नाम से, यह भी आपको याद रखना है। गढ़वाल क्षेत्र को स्कंद पुराण में जाना जाता है केदारखंड नाम से, जो कि प्रश्न में पूछा गया है। और हेमवंत भी आपको याद रखना है, यह कहा गया है गढ़वाल क्षेत्र को वैदिक काल में। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है यहाँ पर ऑप्शन डी केदारखंड। प्रश्न दो है, प्राचीन काल में अस्कोट राजधानी थी, तो प्राचीन काल में अस्कोट राजधानी थी कत्यूरी राजवंश की, ऑप्शन सी सही उत्तर है। प्रश्न तीन है, कत्यूरी शासकों की राजभाषा थी, तो कत्यूरी शासकों की राजभाषा थी संस्कृत, ऑप्शन सी सही उत्तर है। प्रश्न चार है, मुचकुंद गुफा उत्तराखंड में कहाँ स्थित है? तो मुचकुंद गुफा स्थित है उत्तराखंड में बद्रीनाथ के पास चमोली में, ऑप्शन ए सही उत्तर है। प्रश्न पाँच है, किस पुरास्थल से नीले रंग के शैल चित्र मिले हैं? तो नीले रंग के शैल चित्र मिले हैं हुडली उत्तरकाशी से, ऑप्शन बी सही उत्तर है। प्रश्न छह है, कत्यूरियों की राजधानी का पांडुकेश्वर ताम्रपत्र में वर्णित नाम है, तो कत्यूरियों की राजधानी का पांडुकेश्वर ताम्रपत्र में नाम है कार्तिकेयपुर, ऑप्शन बी सही उत्तर है। प्रश्न सात है, निम्न में से पुराणोत्तर काल में गढ़वाल क्षेत्र को क्या नहीं कहा जाता है? तो यहाँ पर पूछा गया है कि पुराणोत्तर काल में गढ़वाल क्षेत्र को निम्न में से क्या नहीं कहा जाता है? तो ब्रह्मपुर नहीं कहा जाता है, ऑप्शन डी सही उत्तर है। और पुराणोत्तर काल में गढ़वाल को कहा जाता है केदार मंडल व खस मंडल, बद्रिका क्षेत्र, तपोभूमि, तो तीनों सही है, ऑप्शन डी यहाँ पर गलत है, लेकिन यहाँ पर यह सही उत्तर है क्योंकि पूछा गया है पुराणोत्तर काल में गढ़वाल क्षेत्र को क्या नहीं कहा गया है, तो यहाँ पर ऑप्शन डी सही उत्तर है। प्रश्न आठ है, बाणासुर की राजधानी थी, तो बाणासुर की राजधानी थी ज्योतिषपुर, ऑप्शन डी सही उत्तर है। प्रश्न नौ है, कत्यूरी शासक नरसिंहदेव ने अपनी राजधानी कार्तिकेयपुर से हटाकर स्थापित की, तो कत्यूरी शासक नरसिंहदेव ने अपनी राजधानी कार्तिकेयपुर से हटाकर स्थापित की थी बैजनाथ में, ऑप्शन ए सही उत्तर है। तो सात सौ से लेकर लगभग एक हजार पचास तक शासन करने वाले कत्यूरी राजवंश या कार्तिकेयपुर राजवंश की पहले तीन सौ वर्षों तक राजधानी चमोली के कार्तिकेयपुर नामक स्थान पर थी। बाद में कत्यूरी शासक नरसिंहदेव ने अपनी राजधानी कार्तिकेयपुर से हटाकर बागेश्वर जिले में स्थित गरुड़ बैजनाथ घाटी में बनाया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए। आपको राजा का नाम याद रखना है कि किसने कार्तिकेयपुर से हटाकर अपनी राजधानी बैजनाथ में स्थापित की थी, तो नरसिंहदेव है, तो इनका नाम आपको याद रखना है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए। प्रश्न दस है, उत्तराखंड में शासन करने वाली प्रथम राजनीतिक शक्ति थी, तो कुणिंद थी, ऑप्शन ए सही उत्तर है। प्रश्न ग्यारह है, निम्नांकित में से कौन कुणिंद नरेशों से संबंधित है? तो यहाँ पर पूछा गया है कि निम्न ऑप्शन में से कौन कुणिंद शासक से संबंधित है, यानी कि कुणिंद शासक है। तो दिए गए ऑप्शन में ऑप्शन बी सही उत्तर है, धनभूति और अमोघभूति जो है कुणिंद शासक या कुणिंद नरेश है, तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही उत्तर है। प्रश्न बारह है, पिथौरागढ़ का उत्तर पूर्वी भूखंड प्राचीन काल में क्या कहलाता था? तो पिथौरागढ़ का उत्तर पूर्वी भूखंड प्राचीन काल में कहलाता था डोटी, ऑप्शन सी सही उत्तर है।
प्रश्न तेरह है, उस चंद राजा का नाम बताइए जिसने खसिया टोला डांडा में आलमनगर नामक राजधानी बनाई। तो यह बनाई थी बालो कल्याण चंद्र ने, ऑप्शन सी सही उत्तर है। प्रश्न चौदह है, कार्तिकेयपुर का अंतिम कत्यूरी राजा था। तो कार्तिकेयपुर का अंतिम कत्यूरी राजा था सुभिक्ष राज, ऑप्शन सी सही उत्तर है। प्रश्न पंद्रह है, निम्नलिखित चंद शासकों में से कौन मुगल बादशाह अकबर से मिलने उनके दरबार में गया था? तो रुद्रचंद्र गया था, ऑप्शन सी सही उत्तर है। प्रश्न सोलह है, अल्मोड़ा मुद्राएं संबंधित है। तो अल्मोड़ा मुद्राएं संबंधित है कुणिंद राजवंश से, ऑप्शन बी सही उत्तर है। प्रश्न सत्रह है, गढ़वाल में किस राजवंश का शासन सबसे अधिक रहा? तो गढ़वाल में पवार राजवंश का शासन सबसे अधिक रहा, ऑप्शन सी सही उत्तर है। प्रश्न अठारह है, प्रसिद्ध बद्रीनाथ तीर्थ को एक अन्य नाम से भी जाना जाता है, वह है, तो यह है शाश्वत तीर्थ, ऑप्शन बी सही उत्तर है। प्रश्न उन्नीस है, निम्न में से सुमेलित युग्म चुने। तो यहाँ पर दिए गए हैं ताम्रपत्र और राजवंश। तो यहाँ पर जो सुमेलित है वह है तालेश्वर ताम्रपत्र पर्वताकार यानी कि ब्रह्मपुर राज्य से संबंधित है, तो ऑप्शन डी यहाँ पर सही उत्तर है। प्रश्न बीस है, जागेश्वर के मुख्य मंदिर के भीतर किस राजा की मूर्ति है? तो दीपचंद की है, जो कि चंद राजा है, ऑप्शन ए सही उत्तर है। तो ये थी आज की वीडियो, जिसके अंतर्गत आज की वीडियो में हमने उत्तराखंड सामान्य ज्ञान के सेट थ्री के ट्वेंटी MCQs को डिस्कस किया। उम्मीद है आपके लिए यह वीडियो हेल्पफुल होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और अपना अमूल्य कमेंट भी जरूर कीजिएगा। इसी के साथ आज की वीडियो ओवर होती है। Thanks for watching.